हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो लेक्चर हम लोग बात करने वाले हैं Amplitude Modulation और फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में डिफरेंस। ठीक है, जो AM modulation होता है वो कैसे और किस प्रकार से फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन से डिफरेंस डिफरेंस होता है। ठीक है, इन दोनों हम लोग देखेंगे, डिफरेंस करेंगे और कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहला जो टॉपिक आता है इसका, जो Amplitude Modulation होता है, ठीक है, उसका जो कैरियर सिग्नल होता है, कैरियर सिग्नल का एम्पलीट्यूड जो होता है वो मैसेज सिग्नल के अनुसार वेरी करता है Amplitude Modulation में। जबकि फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में क्या होता है, जो कैरियर सिग्नल का फ्रीक्वेंसी होता है, ठीक है, वह मैसेज सिग्नल के अनुसार वेरी करता है। तो यह डिफरेंस होता है पहला कि जो कैरियर सिग्नल का एम्पलीट्यूड होगा वो मैसेज सिग्नल के अनुसार चेंज होगा, तो इसको बोलते हैं Amplitude Modulation. जब कैरियर सिग्नल का फ्रीक्वेंसी मैसेज सिग्नल के अनुसार वेरी करता है तो इसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। ठीक है, और इसके बाद हम लोग अगला देखने वाले हैं इसका बैंडविड्थ। ठीक है, जो AM का बैंडविड्थ होता है वो टू एफ एम होता है। FM क्या है? मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी या मैसेज फ्रीक्वेंसी। तो जो AM का बैंडविड्थ होता है वो two times of message signal frequency. ठीक है, और यहीं हम लोग बात करें फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन का, तो इसका जो बैंडविड्थ होता है वो two into del F plus F M होता है। ठीक है, जो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन का बैंडविड्थ होता है वो two del F plus F M होता है। डेल एफ क्या है? फ्रीक्वेंसी डेविएशन है। ठीक है, और एफ एम क्या है? मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी है। तो इसका बैंडविड्थ ये होता है। अब हम लोग देखने वाले हैं अगला पॉइंट, इसका मॉडुलेशन इंडेक्स। ठीक है, AM का मॉड्यूलेशन इंडेक्स क्या होता है? Mu, mu equal to K A into A M होता है। के ए क्या है? एम्पलीट्यूड सेंसिटिविटी है। ठीक है, जो के ए है क्या है? Amplitude sensitivity. तो इसका जो मॉड्यूलेशन इंडेक्स होता है mu equal to K into A M. ठीक है, जो Amplitude Modulation होता है उसका मॉड्यूलेशन इंडेक्स। अब हम लोग बात करें FM का मॉड्यूलेशन इंडेक्स, तो होता है beta, beta equal to K F into A M by F M. ठीक है, यहाँ पर जो के एफ है वो क्या है? Frequency sensitivity. यहाँ पे जो के एफ इंटू ए एम है इसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी डेविएशन, इसको बोलते हैं डेल एफ।
ठीक है। तो बीटा का एक, एक और फार्मूला आता है del F upon F M, ठीक है, यह होता है FM का मॉड्यूलेशन इंडेक्स। अब हम लोग देखने वाले हैं अगला इसका इफेक्ट, नॉइज़ का इफेक्ट, ठीक है। तो जो AM modulation होता है उसमें नॉइज़ का प्रभाव ज़्यादा होता है, जबकि जो FM modulation होता है उसमें नॉइज़ का प्रभाव लेस होता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जो AM modulation होता है उसमें क्या होता है कि मैस जो कैरियर सिग्नल का एम्पलीट्यूड होता है वो मैसेज सिग्नल के अनुसार वेरी करता है, और जो नॉइज होता है, नॉइज का मतलब क्या होता है कि एक अनडिजायर्ड सिग्नल होता है, ठीक है। तो जो नॉइज का इफेक्ट पड़ता है वो एम्पलीट्यूड में पड़ता है, उसके स्ट्रेंथ में पड़ता है। तो चूँकि जो AM सिग्नल है, जो AM मॉडुलेटर है, उसमें क्या होता है कि एम्पलीट्यूड वेरी करता है, कैरियर सिग्नल का एम्पलीट्यूड वेरी करता है मैसेज सिग्नल के अनुसार, इसलिए इसमें नॉइज का प्रभाव ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। अब हम लोग बात करें जो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन है, इसमें जो एम्पलीट्यूड होता है कैरियर सिग्नल का वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है। जो इसमें वेरी करता है वो फ्रीक्वेंसी वेरी करता है, इसलिए इसमें जो नॉइज़ का प्रभाव होता है वो लेस होता है। FM में नॉइज़ का प्रभाव लेस होता है। अब हम लोग देखने वाले हैं इसमें डिस्टॉर्शन। डिस्टॉर्शन क्या होता है? जो नॉइज होता है उसके कारण से जो वेवफॉर्म में डिस्टर्बेंस आता है उसको बोलते हैं डिस्टॉर्शन। तो जो AM का, ठीक है, Amplitude Modulation का जो डिस्टॉर्शन होता है वो ज़्यादा होता है। क्यों ज़्यादा होता है? क्योंकि इसमें जो नॉइज़ का इफेक्ट होता है वो ज़्यादा होता है, इस कारण से इसमें डिस्टॉर्शन भी ज़्यादा होता है। और FM में नॉइज़ का प्रभाव लेस होता है, इसलिए जो डिस्टॉर्शन होता है वो भी यहाँ पे लेस होगा, ठीक है। FM में डिस्टॉर्शन भी लेस होता है। क्यों लेस होता है? क्योंकि जो नॉइज़ का इफेक्ट होता है वो भी इसमें लेस होता है। तो अगला हम लोग बात करने वाले हैं अब मॉडलेस मॉडुलेटर और डीमॉडुलेटर सर्किट, ठीक है। तो जो AM का मॉडुलेटर और डीमॉडुलेटर सर्किट होता है सिंपल होता है, बट जो FM का मॉडुलेटर और डीमॉडुलेटर सर्किट होता है वो कॉम्प्लेक्स होता है, जटिल होता है। किसकी अपेक्षा? AM की अपेक्षा, ठीक है। जो FM का मॉडुलेटर और डीमॉडुलेटर सर्किट होता है, सर्किट डायग्राम होता है या सर्किट होता है, वो कॉम्प्लेक्स होता है। अब हम लोग अगला पॉइंट देखने वाले हैं। इसमें जो इसका सर्किट होता है, जो मॉडुलेटर और डीमॉडुलेटर का सर्किट होता है AM में, वो लेस कॉस्टली होता है, ठीक है। इसका लेस कॉस्ट होता है, कम कीमत होता है। बट जो FM का मॉडुलेटर और डीमॉडुलेटर सर्किट होता है वो कॉस्टली होता है। किसकी अपेक्षा? AM की अपेक्षा, ठीक है। Then अगला पॉइंट, AM में जब हम लोग म्यू को इंक्रीज करते हैं, ठीक है, मॉड्यूलेशन इंडेक्स को इंक्रीज करते हैं, तो जो टोटल पावर पीटी है वो भी इंक्रीज होता है। कैसे इंक्रीज होता है, इसमें एक फार्मूला आता है, AM में पावर का फार्मूला होता है PT equal to PC one plus mu square upon two, ठीक है। जब हम लोग म्यू को यहाँ से इंक्रीज करते हैं तो यहाँ पे पीटी भी इंक्रीज होता है। तो यही यहाँ पे बताया गया है कि जो जब म्यू को हम लोग इंक्रीज करेंगे तो पीटी भी इंक्रीज होगा। पीटी मतलब ट्रांसमिटेड पावर या टोटल पावर, ठीक है। तो इसमें हम लोग मॉड्यूलेशन इंडेक्स को वेरी करेंगे तो जो पीटी है वो भी वेरी कर जाएगा। बट जो FM modulation होता है उसमें क्या होता है, अगर हम लोग मॉड्यूलेशन इंडेक्स बीटा को बढ़ाते हैं, ठीक है, फिर भी जो टोटल पावर है वो कांस्टेंट रहता है। क्यों कांस्टेंट रहता है? क्योंकि इसमें जो टोटल पावर होता है वो कैरियर पावर के इक्वल होता है। पीटी जो होता है पीसी के इक्वल होता है। टोटल पावर इक्वल टू होता है कैरियर पावर। इसलिए इसमें जब लोग बीटा को इंक्रीज करते हैं तो भी जो टोटल पावर है वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है। अब हम लोग अगला पॉइंट देखने वाले हैं, म्यू को इंक्रीज करके नॉइज का प्रभाव कम नहीं, नहीं किया जा सकता है। जो AM modulation सिग्नल जो मॉड्यूलेटेड हो, मॉड्यूलेशन होता है, Amplitude Modulation जो होता है, उसमें म्यू को, म्यू क्या होता है, मॉड्यूलेशन इंडेक्स, मॉड्यूलेशन इंडेक्स को इंक्रीज करके, बढ़ा करके नॉइज का प्रभाव कम नहीं किया जा सकता है, ठीक है। बट जो FM modulation होता है उसमें जो मॉड्यूलेशन इंडेक्स होता है बीटा, उसको हम लोग कम करके, ठीक है, उसमें जो बीटा कम करके नॉइज के इफेक्ट को कम किया जा सकता है, या जो मॉड्यूलेशन इंडेक्स है उसको इंक्रीज करके, ठीक है, मॉड्यूलेशन इंडेक्स को इंक्रीज करके नॉइज के प्रभाव को डिक्रीज किया जा सकता है, कम किया जा सकता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में। अगला पॉइंट, जो Amplitude Modulation होता है, जो AM modulation होता है, उसमें जो उस कैरियर का एम्पलीट्यूड होता है वेरी करता है, ठीक है, कैरियर का एम्पलीट्यूड मैसेज सिग्नल के अनुसार वेरी करता है। बट जो FM का एम्पलीट्यूड होता है वो कैरियर सिग्नल से, कैरियर सिग्नल का ही एम्पलीट्यूड होता है, जो कि कांस्टेंट होता है, वेरी नहीं करता है, ठीक है। अब अगला पॉइंट है, जो AM सिग्नल होता है, जो AM मॉड्यूलेटेड सिग्नल होता है, उसमें टू साइड बैंड होते हैं, एक एलएसबी होता है, एक यूएसबी होता है। एलएसबी मतलब लोअर साइड बैंड, यूएसबी मतलब अपर साइड बैंड, ठीक है। जो AM modulation होता है उसमें जो साइड बैंड्स होते हैं दो ही होते हैं, एक लोअर साइड बैंड एक अपर साइड बैंड। बट जो FM होता है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन होता है, उसमें जो साइड बैंड होते हैं वो इनफाइनाइट होते हैं, ठीक है। इसमें साइड बैंड इनफाइनाइट होते हैं, इसका बैंडविड्थ भी इनफाइनाइट होता है। बट हम लोग ऐसे फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट को ही ट्रांसमिट करते हैं जिसकी हमको ज़रूरत होती है, बाकी को हम लोग ट्रांसमिट नहीं करते हैं, ठीक है। इसलिए इसका साइड बैंड भी इनफाइनाइट होता है, लेकिन इसमें ऐसे ही साइड बैंड को हम लोग ट्रांसमिट करते हैं, ऐसे ही फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट को ट्रांसमिट करते हैं FM में, जो हमारे लिए सिग्निफिकेंट होते हैं, जो हमारे लिए महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो साइड बैंड होते हैं AM में वो L S B U S B होते हैं, दो ही साइड बैंड होते हैं, और FM में साइड बैंड जो होते हैं इनफाइनाइट होते हैं। अब अगला पॉइंट है AM में जो ब्रॉडकास्टिंग सामान्यतः एम एफ तथा एच एफ रेंज में होता है। जो ब्रॉडकास्टिंग होता है, जो प्रसारण होता है, वो माइक्रो फ्रीक्वेंसी या हाई फ्रीक्वेंसी रेंज में होता है, ठीक है, या मीडियम फ्रीक्वेंसी और हाई फ्रीक्वेंसी रेंज में होता है, ठीक है। AM का जो ब्रॉडकास्टिंग होता है वो मीडियम फ्रीक्वेंसी और हाई फ्रीक्वेंसी रेंज में होता है, जबकि जो FM का जो FM का ब्रॉडकास्टिंग होता है वो वेरी हाई फ्रीक्वेंसी और अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी रेंज में होता है, ठीक है। इसमें दोनों यही डिफरेंस है। जो FM का ब्रॉडकास्टिंग होगा वो वेरी हाई फ्रीक्वेंसी और वेरी या अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी रेंज में होता है। यह होता है इसमें डिफरेंस, ठीक है। तो I hope यह Videos Lecture आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि AM modulation क्या होता है और FM modulation क्या होता है, इसमें क्या क्या डिफरेंस होते हैं, ठीक है। तो यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारा लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो thanks for watching this video.